अड्वंटेज है सब जावा स्क्रिप्ट, जावा स्क्रिप्ट में क्या अड्वंटेज है देखेंगे, जावा स्क्रिप्ट is easy to learn and understand, समझना और सिकना और यूज कर पाना भहुत आसान रहेगा यह है, इटाया डैनमिक बिहवियर to static html pages, हमें एक web page बनाना है, इसमें सिर्फ html यूज करेंगे, तो सिर्फ static pages मिलेंगे, सिर्फ देखने मिलेगा web page, उसमें कोई डैनमिक features नहीं रहेंगे, कि हमें कुछ बटन पे क्लिक करते हैं, बदले में action हम पाना है, कुछ response पाना है, तो उसके अंदर javascript यूज करना जरूरी हो जाएगा, देखिए एक form है, html का form है, उसमें data एंडर किये हैं, कि वो data valid है, कि नहीं चक करना है, और कुछ बटन पे क्लिक करेंगे, तो कुछ action पाना आए, यह सिर्फ सी क्या होता है, उसे ब सब dynamic behavior बोलते हैं, वो dynamic behavior वो web page को add करना है, तो उसमें के अंदर javascript use करना जरूरी रहेगा, it can be used to validate data at client set, जब हम कोई भी web page खोलते हैं, web page को download करते हैं, जब server में जो web page server से हैं आएगा, जब उस वक्त हैं, html में लिखावा code और java script में लिखावा code, code या जाएगा इधर, code आएके हमारे computer में local system पे run होगा, server से आजाएगा, समझो एक web page है, उसके अंदर आप html यूज किये हैं, और java script यूज किये हैं, और php यूज किये हैं, तो वो web page को हम download करेंगे, तो वो page में html और java script का direct code ही आएके हैं, execute होगा हमारे system में, मने कि client के system में, बट php का code नहीं आएगा, php का का है, यहीं सी data जाएगा, server को, वहाँ पे वो execute होगे, वहाँ से answer सीधा आता है, code नहीं आता है, but java script का code है, इसे client के पास ही execute होता है, java script can be embedded into any web page, recordless of the language used to develop the web page, आप web page बनाते हो, आप web page के लिए कोई भी language use करो, कैसा भी web page बनाए हो, कोई भी language html या कुछ भी language use करके web page बनाए होंगे, आप, मगर वो web page कोई भी language में बना हुआ हो, उसके अंदर java script को add कर सकते हैं, दूसरा, since java script is executed on client's head, it reduced the load on server, तो वो web page को हमें डाउनलोड करते हैं, वो web page के अंदर जितना भी code java script का लिखा हुआ है, java script का code सीधा आके local system में डाउनलोड होता है, client के पास, यहाँ पे run होता है, यहाँ पे run होने सी कहा ह सर्वर पे button कम हो जाता है, अब समझें, वो PHP का code क्या होता है, आता नहीं है, PHP code सर्वर के पास ही रहेगा, यहाँ सी data जाएगा, वहाँ execute होगा, फिर वहाँ सी result आएगा, यह late भी होता है, और सर्वर के उपर button भी होता है, वो java script का क्या है, java script है कि client के पास run होता है, code scripting language भोता है, thank you